हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? क्या आपके भी पत्तियों और पौधों में ख़राब हो चुके हैं, फंगस लग चुकी है या फफूंद लग चुके हैं, जिसके वजह से आपके फूल नहीं आ रहे हैं? फूल आ रहे हैं तो बिल्कुल छोटे-छोटे आ रहे हैं या फिर कलियां नहीं बन रहे हैं। तो आज मैं ऐसे फर्टिलाइज़र की बात करने वाली हूँ, अगर आपके फूल छोटे आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं तो या फिर उसमें कलियां बनकर गिर रही हैं, उसके यूज़ करने से आपके पौधों में फूल अच्छे आएंगे, लेकिन उसके साथ आपकी मिट्टी इतनी अच्छी होने वाली है कि फूलों की मात्रा भर भर के आएगी। आप देख सकते हैं कैसे गुलाब में काले कीड़े लग गए हैं। अक्सर हमारे मिट्टी में कई बार हम कंपोस्टिंग डालते हैं, घर में बनी हुई कंपोस्टिंग जो किचन वेस्ट से बनती है, जिसके वजह से फफूंद जैसी ख़राब पौधों में फफूंद लग जाती है या और कहीं भी कीड़े वगैरह, जैसे कि मैं कहूँ कि चींटियाँ लग गई या फिर कोई भी अन कीड़े लग जाते हैं, कई तरह के मिट्टी में कीड़े होते हैं, तो उनके लिए बहुत ही उपयोगी है। अक्सर हमारे प्लांट्स में अनचाही घास लग जाती है, प्लांट्स में जंगली घास है, हम कितना भी उनको निकालते हैं लेकिन नहीं निकलती। तो आज जो मैं आपको बताने वाली हूँ उसके यूज़ से आपकी जितनी भी अनचाही घास है एक बार में ही निकल जाएगी। तो वो है सोडा। आप देख सकते हैं मेरे हाथ में है बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा पौधों के लिए बहुत ही उपयोगी है। पौधों में लगी हुई फफूंद बेहद ही जल्दी ख़राब कर सकती है हमारे पौधों को या फिर हमारी मिट्टी को, तो उसके लिए हम बेकिंग सोडा की मदद ले सकते हैं। बेकिंग सोडा एक रसायन पदार्थ है जो हमारे पौधों के लिए अधिक सुरक्षित है, मैं कहूँगी काफ़ी सुरक्षित है। जो भी जंगली घास जो नष्ट करना होता है, बार बार उग जाता है, कितनी बार भी हम उसको निकालें लेकिन वो निकलता नहीं। तो इसके यूज़ से, एक बार यूज़ से ही हमारा घास एकदम खलास हो जाता है। बहुत सारी तरह की खाद हम अपनी मिट्टी में मिलाते हैं, लेकिन वो घास हमारी मिट्टी घास में जो भी हमें तत्व होते हैं ना, वो घास ले लेता है मिट्टी में। तो चलिए मैं बताती हूँ सबसे पहले इसको यूज़ कैसे करना है। सबसे पहले तो मिट्टी को जब भी आप कोई भी खाद देते हैं ना, चाहे कोई भी, ज़रूरी नहीं बेकिंग सोडा, अच्छे से जो भी आप देख सकते हैं कैसे घास उग गया है, हल्की सी आपको खुदाई कर लेनी है पौधों की मिट्टी की। ये काम आपको या तो सुबह को ठंडक में करना है या फिर शाम के वक्त करना है, दोपहर को कभी भी ये काम नहीं करना है। अगर आपको बहुत मीठे मीठे टमाटर चाहिए तो आप बेकिंग सोडा का भी उपयोग कर सकते हैं। बेकिंग सोडा के वजह से टमाटर बहुत ही अच्छे बड़े बड़े और लाल लाल आते हैं इसके यूज़ करने से। बस जब भी हमें बेकिंग सोडा यूज़ करनी है ना, तो याद ये करना है कि उसकी मात्रा कितनी रखनी है। ऐसा ना हो कि बेकिंग सोडा मिट्टी में ज़्यादा मिल जाए तो पौधे अच्छे होने के बजाय पौधे ख़राब हो जाएँ। तो चलिए मैं बताती हूँ इसको मैं कैसे अपने गार्डन में पौधों के लिए यूज़ करती हूँ। मैंने यहाँ पर एक बाल्टी पानी की ले ली है, सिंपल जो सादा पानी आता है नल का, वो ही पानी लिया है। अब इसमें दो चुटकी, ज़्यादा नहीं, याद रखिएगा बेकिंग सोडा का इस्तेमाल हमें कम ही करना है। आप चाहें तो एक बार ये कर सकते हैं, तो इसका यूज़ आप एक प्लांट पर ही करके देखिए, पत्तों पर छिड़काव करके देख सकते हैं। अगर आपके प्लांट में पत्ते या ना ख़राब हो रहे हैं या जल रहे हैं तो आप उसमें उससे ज़्यादा पानी मिला सकते हैं। मैं एक बाल्टी पानी में थोड़ा सा चुटकी भर, बोलते हैं चुटकी जितनी थी हाथ से भी आप ले सकते हैं, तो जो चुटकी डालूँगी ज़्यादा नहीं। आप पहले यूज़ करके एक प्लांट पर देख सकते हैं शाम के वक्त कि आपके प्लांट कहीं पत्तियाँ पीली नहीं हो रही है, मुड़ तो नहीं रही हैं, फिर आप दूसरे प्लांट पर दूसरे दिन कर सकते हैं। कुछ नहीं करना है, सिंपल सा मैंने इस पानी में हल्का सा दो चुटकी मैंने सोडा डाल दिया और हर प्लांट में ये पानी दे दूँगी। इससे जो भी मच्छर फफूंद जो भी होगा ना प्लांट्स में, मिट्टी में, या बहुत सारे रोग भी लग जाते हैं मिट्टी में, वो सब अपने आप नष्ट हो जाएँगे। आप चाहें तो इसका स्प्रे भी कर सकते हैं पौधों में। अक्सर पौधों में यानी काले, मैं कहूँगी पत्ते काले हो जाते हैं या कीड़े लग जाते हैं, जैसे गुलाब वगैरह में डंडियाँ काली हो जाती हैं, तो आप इसमें स्प्रे भी करते हैं। ये मिट्टी के पीएच लेवल को भी बहुत अच्छा करता है। अक्सर हमने पीएच लेवल कम ज़्यादा हो जाती है तो गुलाब, गुड़हल, ये सब चीज़ों में अगर हम माने थोड़ी सी मैं कहूँ कि हर पंद्रह दिन में, महीने में एक बार भी डालते हैं ना, तो हमारे प्लांट बहुत ही अच्छे और स्वस्थ होते हैं।